हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम Vishal है and welcome to our channel Crypto with Vishal. Guys, आज के वीडियो में बात करेंगे बिटकॉइन के बारे में। एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है जो कल होने वाली है मीटिंग, एक अर्जेंट मीटिंग है, उसके बारे में डिस्कस करेंगे। और वैसे मैंने टेलीग्राम पे रात को ही शेयर कर दिया था यहाँ पे कि जो बाइडन और पुतिन है उनके बीच में यहाँ पे कुछ मीटिंग हुई है, ये सब चीज़ों को डिस्कस करेंगे। और जो हमारा फिफ्टी थाउजेंड का पोर्टफोलियो है एक बार उसमें नजर डालेंगे, जो कॉइन क्रेट पे बनाया था, फिलहाल डाउन साइड में है हम उसमें, तो सब चीज़ों को एक बार देखेंगे। तो गाइस, पहली चीज़ टेलीग्राम पे आप ज्वाइन कर दीजिएगा सारी अपडेट्स के लिए। यहाँ पे भी रात को ही जब ये न्यूज़ आई थी मैंने आप लोगों के साथ शेयर कर दी थी, तो लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, सर्च करके ज्वाइन नहीं करना है। मेरे नाम से अगर आपसे कहीं पे भी कुछ मांगता है आईडीओ में पार्टिसिपेट के लिए, किसी भी चीज़ में लिए, किसी भी फाइनेंशियली चीज़ से अगर आपको को मांगता है, यूज़र नेम पासवर्ड कुछ भी आपको देने की ज़रूरत नहीं है, सारे के सारे स्कैमर्स हैं। ऑफिशियली मैं आपसे कभी भी कोई रुपए, यूएसडीटी या किसी चीज़ की रिक्वायरमेंट नहीं करूंगा। तो गाइज पहली बात कर लेते हैं यहाँ पे फियर एंड ग्रीड इंडेक्स की। तो करंटली ये फियर में है 44 में। एक्चुअली में एक्सट्रीम फियर भी हो सकता था, पर अच्छा इंडिकेटर ज़्यादा उतना खराब दिखा नहीं रहा जो हालात हैं। मार्केट के बारे में बात करेंगे तो पॉइंट टू एट परसेंट का अप है। अगर आप देखें इसको तो आप नॉर्मली बोल सकते हैं पॉइंट टू एट परसेंट को आप न्यूट्रली यहाँ पे जो है कंसीडर कर सकते हैं। और ऑल्ट कॉइन्स के बारे में अगर बात करेंगे हम लोग तो एक दो चार परसेंट का जो अप है वो ज़्यादातर आपको ऑल्ट कॉइन्स में दिख रहा है। तो सारे के सारे अगर आप देखेंगे न्यूट्रल स्टेट में यहाँ पे चल रहे हैं फिलहाल के लिए। बिटकॉइन के बारे में अगर हम लोग बात करेंगे तो जो 50 डेज का मूविंग एवरेज है वो बहुत बड़ा यहाँ पे काम कर रहा है। और अगर आप देखेंगे छोटे-छोटे जो स्पाइक आ रहे हैं वो उसको तोड़ रहे हैं, तो ये बहुत बड़ा सपोर्ट है अभी भी। तो ये किसी हालत में टूटना नहीं चाहिए, क्योंकि इसके टूटने के बाद हम लोग नीचे आ जाएंगे। कल एक बार को ऐसा माहौल बना था कि शायद अब ये टूट गया हमारा 50 डेज का मूविंग एवरेज, पर हम संभल गए वहां से, एटलीस्ट वो नहीं टूटा, जो बहुत अच्छी बात है यहाँ पे। इसके बाद जो इंपॉर्टेंट रहेगा मेरे हिसाब से सपोर्ट वो 40,000 का रहेगा, और अगर 40 से नीचे आते हैं तो फिर काफ़ी सारे नीचे की तरफ हम लोग यहाँ पे जा सकते हैं। फिलहाल जो हम लोग रेगुलर इतनी देर से बिटकॉइन के बारे में बात कर रहे हैं, फिलहाल वही सारी की सारी चीज़ें चल रही हैं। 50 डेज के मूविंग एवरेज को बहुत ध्यान से आप यहाँ पे देखिएगा अगर आप कोई भी ट्रेड या ऐसा कुछ यहाँ पे ले रहे हैं तो। बहुत सारे लोगों का बोलना है चार्ट से कुछ नहीं होता, पर ट्रस्ट मी ये बहुत इंपॉर्टेंट है आपका फिलहाल के लिए सही तरीके से यहाँ पे चलना। इसके बाद गाइस ऑलरेडी रात को हमने शेयर कर दी थी कि यहाँ पे बात हुई है, और अल्टीमेटली उस मीटिंग के अंदर भी कुछ फाइनल ऐसा कुछ कंक्लूजन या सॉल्यूशन जैसी चीज़ जो है यहाँ पे नहीं निकली है। तो जो, अ, यहाँ पे यूएस है वो ऑलरेडी बोल रहा है कि जो हमारी वहाँ पे एम्बेसी है, स्टाफ है, हम उसको यहाँ पे बुला रहे हैं, बस इस तरीके की न्यूज़ है। पर ऐसा अभी तक कुछ अपडेट नहीं आया है कि जहां से सॉल्यूशन या कॉम्प्रोमाइज जैसी बात हो गई होगी। कई अलग-अलग न्यूज़पेपर एजेंसीज हैं जो इसको डाल रही हैं, पर जो ऑफिशियली अगर आप बोलेंगे फिलहाल ऐसा कहीं पे भी कुछ नहीं है। जो भी इंटरनेशनल लेवल पे वेबसाइट्स हैं कहीं पे ऐसा कोई भी जो न्यूज़ अपडेट नहीं है कि चीज़ें सॉर्ट हो गई है या वहाँ पे इशू क्रिएट हो रहा है। पर अगर आप यूएस की बात माने तो यूएस की तरफ से बहुत क्रिटिकल सिचुएशन है। अब वो बनाई जा रही है कि है, वो तो आपको देखिए आने वाले टाइम में पता चलेगी। इन सब चीज़ों के बीच में ऑलरेडी हमें पूरे का पूरा जो ग्लोबल इकोनॉमी है उस पर भी इन सब चीज़ों से फ़र्क पड़ रहा है। और उसी बीच में अब एक बड़ा जो कहानी है वो अब एक और है, और वो ये है कि कल फेड की एक अर्जेंट जो है वो यहाँ पे एक मीटिंग बुलाई गई है। टाइम अगर आप देखेंगे इसको तो ये है इलेवन थर्टी है, यूएस के अकॉर्डिंग टाइम है। वो एक बार हम लोग देखेंगे हमारे अकॉर्डिंग जब होगी, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज़ कल के लिए हो सकती है। अगर यहाँ पे कुछ ऐसी डिस्कशन होता है इकोनॉमी किसी चीज़ को, किसी चीज़ के बारे में पॉइंट आउट करके यहाँ पे, तो ये क्रिटिकल रहेगा। और हो सकता है जब तक ये मीटिंग होगी और तब से लेके अब के बीच में हमें काफ़ी सारा अप एंड डाउन मिल सकता है। हो सकता है अगले कुछ टाइम में आपको बिटकॉइन का प्राइस एकदम से ऊपर जाता हुआ दिख जाए, यहाँ से सीधा हम लोग 43 45 पे ले जाए। हो सकता है पंप कराने की कोशिश की जाए, हो सकता है डाउन में लगाया जाए क्योंकि लोग शॉर्ट की कॉल ले लेंगे तो वो टाइम पे आपको जो है जो मार्केट में अब दिख जाएगा। इस तरीके की चीज़ें बहुत सारी हो सकती हैं। तो जो आगे का टाइम है अगला ना, आप कल परसों तक का जो टाइम बोलेंगे वो बहुत क्रिटिकल रहेगा यहाँ पे, क्योंकि यूएस सॉरी रशिया यूक्रेन की तरफ ऑलरेडी चल रहा है, वहाँ से अगर कुछ न्यूज़ अपडेट आ जाती है ऐसी, क्योंकि वहाँ पे बार बार यही आ रहा है कि रशिया कभी भी अटैक कर सकता है विद इन अ वन वीक, वो अपडेट इंपॉर्टेंट रहेंगे। और उसके बाद ये जो मीटिंग हो गई है ये भी बहुत क्रिटिकल है इमीडिएट बेसिस पे, तो इस पे भी नज़र अपनी बना के रखिएगा। ये न्यूज़ आप क्रिप्टो, बात क्रिप्टो मार्केट की नहीं है, पूरे का पूरा जो फाइनेंस सिस्टम है उसकी बात है। ये स्टॉक मार्केट की बात करें, यूएस की या कहीं के भी, जब वहां पे ऊपर नीचे होगा तो ऑब्वियस सी बात है सब पे होगा, और जब उन पे होगा तो क्रिप्टो भी कोई अलग नहीं है। यहाँ पे क्रिप्टो पे भी हमें इसी तरीके का कुछ अप एंड डाउन जो है वो यहाँ पे देखने को मिल सकता है। तो ये थोड़ा सा ध्यान में रखेंगे। जैसे ही मेरे पास जो भी अपडेट आएगा वो मैं टेलीग्राम पे आपको शेयर करता रहूंगा। अगर वीडियो बनाने की ज़रूरत पड़ी तो हम लोग एक अलग से वीडियो बना के इसको डिस्कस करते रहेंगे। तो ये तो गई जो इंपॉर्टेंट गई चीज़ें हैं वो है। अगर आप फिफ्टी थाउजेंड के पोर्टफोलियो की बात करें तो पूरा पोर्टफोलियो रेड में है, सिंगल कॉइन जो है वो हमारा ग्रीन में नहीं है। अब इसका रीज़न ये भी है कि जब हमने पोर्टफोलियो बनाया था तब से अब तक मार्केट पूरे का पूरा डाउन में है, तो ऑब्वियस सी बात है जब पोर्टफोलियो बनाया वो टाइम पे मार्केट अप पे था, सारे कॉइन का रेट अप था, और जब हम डंप की तरफ आए तो हम लोग नीचे की तरफ यहाँ पे आ गए। अगर बीच में कुछ अगर ये न्यूज़ की वजह से हम लोग नीचे की तरफ जाते हैं, एक सडन डिप आता है, तो थोड़ा बहुत हम लोग हमारे पोर्टफोलियो में यहाँ पे लेके रख सकते हैं, पर वो देखेंगे मार्केट के सिचुएशन के हिसाब से। लेकिन सेम टाइम पे अगर बीटीसी को थोड़ा बहुत भी यहाँ पे पॉजिटिव मिलेगा, हम लोग पॉजिटिविटी के साथ 45 के ऊपर अगर हमारा 50 डेज़ का मूविंग एवरेज जाता है, वो क्लोज करता है कैंडल को, तो सारे ऑल्ट कॉइन्स आपको ऑलमोस्ट सारे जो इसमें से जो पोर्टफोलियो में हमने लिए, जैसे कि माना है, शिबा है, बीएनबी है, कार्डानो है, एवेक्स है, एटम है, वीचेन है, लूना है, डॉट है, सोल है, आईसीपी है, सबके रेट में आपको मिलेगा। पर यह ध्यान रखेंगे कि हमारा पोर्टफोलियो शॉर्ट टर्म पे है, तीन महीने के लिए हमने पोर्टफोलियो बनाया था, तो ज़्यादा एक्सपेरिमेंट हम लोग यहाँ पे बहुत ज़्यादा नहीं कर सकते। पर अगर आप लॉन्ग रन पे बोलेंगे तो डेफिनेटली जब बीटीसी का प्राइस हाई होगा, ये सारे ऑल्ट कॉइन्स, इसमें से आधे से ज़्यादा ऑल्ट कॉइन आपको टू एक्स बहुत ईजिली रिटर्न कर देंगे। तो बहुत ईजिली फिफ्टी थाउजेंड का जो हमारा पोर्टफोलियो वो वो टाइम पे आपको एक डेढ़ लाख के करीब सीधा सीधा three X, two X, three X का रिटर्न दे देगा। पर हाँ, उसके लिए थोड़ा हमें वेट करना पड़ेगा, पर हम लोग मार्च तक का टाइम वेट करेंगे। फिलहाल यहाँ पे मार्च एंड तक पोर्टफोलियो हमारा किस तरीके से रहता है। तो गाइस ये थे फिलहाल के अपडेट। ये ध्यान से आप, भले ही मैं आपको अपडेट ना दूं, पर गूगल के थ्रू, इंटरनेशनल वेबसाइट्स के थ्रू ये न्यूज़ पे ज़रूर आप बने रहिएगा। ये बहुत इंपॉर्टेंट और क्रिटिकल हो सकता है कल के लिए, क्या आएगा वहाँ पे। थोड़ा सा गाइस तबीयत ख़राब है, उस वजह से थोड़ा सा डाउन हूँ मैं, तो उस हिसाब से हो सकता है आपको जो आज एनर्जी है वो थोड़ी यहाँ पे कम देखने को मिली हो। तो ये था गाइस हमारा आज का वीडियो, पसंद आया आपको इसको लाइक और शेयर जरूर करिएगा। चैनल में अगर आप नए हैं, फर्स्ट टाइम मेरा वीडियो देख रहे हैं, जरूर चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और सारे अपडेट्स के लिए टेलीग्राम का चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा, लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा, सर्च करके ज्वाइन नहीं करना है। Thank you friends.